NUrse और भेड़िया। अब चुप हो जाओ, एक बूढ़ी नर्स ने अपनी गोद में बैठे एक बच्चे से कहा। यदि तुम फिर से शोर मचाओगे तो मैं तुम्हें भेड़िए के पास फेंक दूंगा। अब यह संयोग हुआ कि एक भेड़िया खिड़की के नीचे से गुजर रहा था जैसा कि कहा गया था। सो वह घर के पास दुबक कर प्रतीक्षा करने लगा। मैं आज सौभाग्यशाली हूँ, उसने सोचा। जल्द ही रोना निश्चित है और एक लजीज निवाला मुझे कई दिनों तक नहीं मिला। इसलिए वह प्रतीक्षा करता रहा और वह प्रतीक्षा करता रहा और वह प्रतीक्षा करता रहा, अंत में जब तक बच्चा रोने लगा और भेड़िया खिड़की के सामने आगे आया और अपनी पूंछ हिलाते हुए नर्स की ओर देखा। लेकिन नर्स ने बस खिड़की बंद कर दी और मदद के लिए पुकारा और घर के कुत्ते दौड़ते हुए निकल आए। आह, भेड़िए ने सरपट भागते हुए कहा। कहानी का शिक्षण है, दुश्मनों के वादे तोड़ने के लिए किए गए थे।